आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है रीवा जिले की चिट्ठी। आलेख आरती श्रीवास्तव, वाचन स्वर दीपा सिंह। रीवा जिले में विगत दिनों राजस्व महाअभियान चलाया गया। अभियान के तहत प्रत्येक ग्राम में खसरे का वाचन करके नामांतरण के प्रकरण दर्ज किए गए। अभियान के दौरान ही इन प्रकरणों का निराकरण किया गया। विभिन्न तहसीलों में राजस्व महाअभियान के दौरान नामांतरण के दस हजार नौ सौ छत्तीस प्रकरण निराकृत किए गए। जिले में पिछले दिनों तेज आंधी के साथ वर्षा का भी जोर रहा। कई स्थानों पर बारिश के साथ ओले भी गिरे। उप संचालक कृषि यूपी बागरी ने बताया कि वर्षा में गेहूं, चना मसूर, सरसों और अलसी की फसलों में वर्षा से नुकसान हुआ है। जिले भर में 28 फरवरी को प्रधानमंत्री किसान उत्सव दिवस के रूप में मनाया गया। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने वर्चुअल माध्यम से रीवा जिले के प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के एक लाख अस्सी हजार दो सौ इक्कीस किसानों को दो दो हजार रूपये की राशि जारी की। ये इस योजना की सोलहवीं किश्त है। कलेक्ट्रेट के बाणसागर सभागार में इस कार्यक्रम से वर्चुअल माध्यम से कमिश्नर रीवा संभाग गोपाल चंद्र डाड, कलेक्टर प्रतिभा पाल सहित लाभान्वित किसान शामिल हुए। पिछले दिनों रीवा में दो दिवसीय संभागीय कैंसर शिविर का आयोजन किया गया। शिविर में दो दिनों में कुल ग्यारह सौ पंचानवे रोगियों की जांच की गई। इनमें से 108 व्यक्तियों में कैंसर के प्रारंभिक लक्षण पाए गए। शिविर का शुभारंभ उप मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य तथा चिकित्सा शिक्षा मंत्री राजेंद्र शुक्ल ने किया। शिविर का शुभारंभ करते हुए उप मुख्यमंत्री ने कहा कि रीवा ही नहीं पूरे विंध्य में स्वास्थ्य सुविधाओं को बेहतर करने के लिए लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। कैंसर रोग के उपचार के लिए बत्तीस करोड़ रुपए की लीनेक मशीन और सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल में बारह करोड़ की एमआरआई मशीन शीघ्र ही स्थापित हो जाएगी। उप मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य तथा चिकित्सा शिक्षा मंत्री राजेंद्र शुक्ल ने रीवा एयरपोर्ट में जारी निर्माण कार्य का निरीक्षण किया। उप मुख्यमंत्री ने रीवा एयरपोर्ट के निर्माण का शेष कार्य 10 मार्च तक पूरा कराने के निर्देश दिए। जिले में हवाई सेवा सुविधा मिल जाने से आवागमन सुगम होने के साथ चिकित्सा, पर्यटन और औद्योगिक विकास में तेजी आएगी। रीवा और उसके आसपास उद्योगों के विकास के लिए बड़े पैमाने पर निवेश होगा। इससे बड़ी संख्या में रोजगार के अवसर मिलेंगे। उप मुख्यमंत्री ने मुख्य मार्ग से एयरपोर्ट तक की सड़क का निर्माण कार्य शीघ्र पूरा कराने के भी निर्देश दिए। विगत दिनों रीवा जनपद पंचायत और नगर निगम क्षेत्र के दो सौ चौंतीस जोड़े सामूहिक विवाह आयोजन में दाम्पत्य जीवन में बंधे। इस अवसर पर उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ल ने पुष्प वर्षा कर नौ युगलों को शुभ आशीर्वाद दिया। मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह निकाह कार्यक्रम में रीवा जनपद क्षेत्र के एक सौ छियासी तथा रीवा नगर निगम क्षेत्र के अड़तालीस युगल विवाह बंधन में बंधे। मुख्यमंत्री कन्यादान योजना के तहत जिले में सामूहिक विवाह समारोह तेईस फरवरी से सात मार्च तक आयोजित किए जा रहे हैं। पिछले दिनों उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ल ने रीवा के सगरा में एक सौ चौरासी दशमलव सात एक लाख रुपए से निर्मित प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र भवन का लोकार्पण किया। इस अवसर पर उप मुख्यमंत्री ने कहा है कि सामुदायिक स्वास्थ्य और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में भी सभी चिकित्सा सुविधाएं मुहैया कराई जाएंगी ताकि ग्रामीण क्षेत्र और कस्बे में ही मरीजों का उपचार हो सके और उन्हें जिला अस्पताल जाने की जरूरत न पड़े।
विगत दिनों रीवा में Chitrangan international film and theatre festival का आयोजन किया गया। तीन दिन तक चलने वाले इस महोत्सव में एक साथ एक परिसर में देश विदेश से आई चुनिंदा फ़िल्म, नाटक और संगीत आदि की प्रस्तुति दी गई। साथ ही चित्रांगन अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म और नाट्य महोत्सव में इस साल बासठ देश की फ़िल्मों का प्रदर्शन किया गया। आयोजन के दौरान सुप्रसिद्ध एक्टर और डायरेक्टर द्वारा मास्टर क्लास भी दी गई। इस अवसर पर हिंदी रंगमंच में नामी कलाकार और बॉलीवुड के जाने माने चेहरे कुमुद मिश्रा, घनश्याम लालसा, अभिनय कौशल और सुमित व्यास के सटीक निर्देशन में तैयार नाटक पुराने चावल की प्रस्तुति हुई। जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।